हेलो फ्रिंट्स मेरा नाम है राहिल और आज मैं आपके लिए फिर से एक इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकर आया हूँ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि हमा जो इंडक्शन होता है उसकी जो कॉईल होती है उसे हम कैसे चेक कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को हम इस्टार्ट करते हैं जैसे कि आप देख सकते हों यह है इंडक्शन की कोईल और यह उसके दो कनेक्शन है जिसे हमें थोड़ा ब्लेट से घस लेना है दोन्हों कनेक्शन को ब्लेट से साफ कर लेना है उसके बाद जो हमारे सीरिस कनेक्शन है उससे हम दोनो टर्मिनल्स पे लगा देंगे जैसे कि आप देख सकते हो मेरा सीरिस बल जो है लगने रहा है तो इसका मतलब यह है कि कोईल जल चुकी है कभी कभी ऐसे भी होता है कि कोईल जो है यह तो उपर से जली हुई दिख रही है लेकिन कोई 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 जो है उसकी एक तार भी तूड़ जाती है तो कोईल चालू नहीं होती है तो उस कोईल को हम इस तरीके से चेक कर सकते हैं अब मैं जो है आपको जो न्यू कोईल है उसे चालू करके दिखा देता हो मैंने इन दोनों कोईल के टर्मिनल्स पे मिक्सर की जो पिन रहती है वह अटेच करती है तो चलिए मैं इसको यह देखी जैसे कि आप देख सकते हो इसका सीरिस बल्ब जो है वह चालू हो गया है तो इसका मतलब यह कोईल जो है एकदम ठीक है अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप कुछ नया सीखना चाहते हो तो मुझे कमेंड में जरूर बताना थैंक्यों वेरी मुच्छ